ट्रेडिंग में ज्यादातर ट्रेडर्स को क्यों हो रहा है घाटा और एफएनओ में सावधानी क्यों है जरूरी? आज आवाज अड्डा में इसी पर होगी चर्चा शाम सात बजकर सत्तावन मिनट पर। चलिए अब आपको दिखाते हैं बड़ी राजनीतिक खबरें। कर्नाटक के मुख्यमंत्री siddaramaiah की मुश्किलें बढ़ गई हैं। मैसूर में siddaramaiah की पत्नी को जमीन के बदले मकान देने के मामले में भ्रष्टाचार के खिलाफ एफआईआर दर्ज हो सकती है और इस्तीफा देने का भी राजनीतिक दबाव बढ़ सकता है। आज karnataka high court ने इसके लिए हरी झंडी दे दी है। इससे पहले कर्नाटक के राज्यपाल thaawarchand gehlot ने siddaramaiah पर मुकदमा चलाने की याचिका को मंजूरी दी थी। siddaramaiah के governor के फैसले को हाई कोर्ट में चुनौती दी गई थी। मैसूर अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी ने तीन करोड़ सोलह, सोलह एकड़, माफ कीजिएगा, तीन दशमलव सोलह एकड़ जमीन के बदले siddaramaiah की पत्नी को चौदह हाउसिंग साइट अलॉट किए गए थे। इसी जमीन के अधिग्रहण में भ्रष्टाचार की जांच के लिए तीन लोगों ने governor को याचिका सौंपी थी। siddaramaiah ने कानूनी विकल्प तलाशने की बात कही है और वो सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं, लेकिन बीजेपी ने पूरे मामले की जांच सीबीआई से कराने की मांग की है। इसके अलावा siddaramaiah से इस्तीफे की भी मांग की है।
कांग्रेस और किसी को नेता बना के मुख्यमंत्री बना सकते हैं। बीजेपी इसमें कोई भी इस मामले में पड़ेंगे नहीं। दो हज़ार, आ, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में लोगों ने हमको अपोजिशन पार्टी में बिठाने के लिए हमको मैंडेट दिया है। हम अपोजिशन में बैठेंगे। Let them continue on power. वो पावर में कंटिन्यू कर सकते हैं कि और किसी को मुख्यमंत्री बनाना चाहिए। siddaramaiah को तुरंत इस्तीफा देना चाहिए।
और जांच किससे जांच जांच?
CBI has to do the investigation.
इस बीच कर्नाटक के डिप्टी सीएम डीके शिवकुमार का भी बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि इस्तीफा देने का कोई सवाल नहीं है। बीजेपी देश के विपक्षी नेताओं के खिलाफ साजिश कर रही है। siddaramaiah ने कुछ भी गलत नहीं किया है।
See, there is no question. My chief minister has not done anything wrong. He is not involved with any scam. It is a political conspiracy by the BJP to all of us, to all the opposition leaders in the country. This is what is going on. So, so there is no question of my chief minister has done anything wrong. They are creating problem. We stand by him. We support him. He is being do, doing a good work for the country, for the party, and the, for the state.